फ्रेंड्स, ये जो गर्मी का मौसम में जैसा बेली फूल हुआ और ये हिबिस्कस हुआ, हम लोग तो मंदार बोलते हैं, ये सब प्लांट्स में अभी फूल खिलने का समय है। ये रजनीगंधा है, हाँ, बहुत सारे स्टिक्स भी मेरे लगे हुए हैं, स्टिक्स भी लगे हुए हैं। तो इस समय इनको मैं जो फर्टिलाइज़र देती हूँ वो है नीम, ये है आ, सरसों की खली। एक लीटर में, एक लीटर पानी में, एक लीटर पानी में आपका करीब करीब सौ ग्राम, सौ से दो सौ ग्राम तक खली भिगो के मैंने, अभी गर्मी का दिन है तो मैं चार दिन रखी थी। अगर थोड़ा सा ठंडा मौसम हो तो आप दस से पंद्रह दिन तक रख सकते हो, पर गर्मी में इतना ना रखिए, ज़्यादा एसिडिक हो जाता है। हाँ, तो इसको मिलाने के बाद जो जो प्लांट्स हैं जो एसिडिक सॉइल पसंद करते हैं, जैसा बेली हुआ और मंदार हुआ, तो उसमें आप क्या करो ना, ये मेरा देखो ये बीस लीटर का बाल्टी है। तो बीस लीटर का बाल्टी में मैं ये जो घोल है ये बहुत गाढ़ा है, इसमें से बस एक लीटर, एक लीटर में बीस लीटर, दस लीटर में, सॉरी दस लीटर में एक लीटर हिसाब से मिलाऊंगी। हाँ, ये हो गया। बीस है तो मैंने दो लीटर लगाई, मिलाई ये घोल, और अब इस घोल को मैं हर प्लांट में डालूंगी। देखिए अभी अगर आपको कोई तरह का फंगस लगने का डर है तो इसमें ज़रा सा हल्दी मिला लीजिए या साफ इसको मिला लीजिए, साफ, हाँ, एक चम्मच हल्दी एक चम्मच साफ जो भी हो मिला लीजिए, और हर प्लांट में बस एक लीटर हिसाब से इस घोल को डालते जाइए। देखिए आपका प्लांट हरा भरा भी रहेगा और फूल सा ढेर सारा कलियां भी आ जाएगी और पत्ते भी हरे भरे रहेंगे। Thank you for watching. मेरी ये वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए और लाइक करिए, और अगर पसंद ना हो तो प्लीज़ कमेंट करिए।